ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन नियूज हर पल हर शन हर सच केंद्री ग्रिह मंत्री अमित्साह ने भारतिय साइबर अपराद समन्वे केंद्र यानि I-4C के पहले इस्थापना दिवस पर महत्वपुन पहलवों की शुरुवात की उन्होंने साइबर सुरक्षा के महत्वपर जोड़ दिया और इसे राष्टी सुरक्षा का एहम हिस्सा बताया भारतिय साइबर अपराद समन्वे केंद्र के पहले इस्थापना दिवस समारहों में केंद्री ग्रिह मंत्री अमित्साह ने साइबर अपराद की रोगठाम के लिए नई पहलो की शुरुवात की उन्होंने बताये की I-4C के इस्थापना 2015 में एक विचार की अधार पर हुई थी और अब यह साइबर सुरक्षा में एक महत्वपून इस्थंब बन चुका है अमित्साह ने साइबर सुरक्षा को राष्टी सुरक्षा का एहम पहलू बताते हुए इसके बिना देश के विकास को और संभव बताया वह उन्होंने कहा कि तकनीक के फायदे की सा साथ इसके खत्रे भी हैं और आई फोर सी जैसे प्लेटफॉर्म इन खत्रों से निपटने में महत्वपून भूमी का निभाएगा तो जैसे आगे बतायागा है एक विचार और वो विचार देश की जरूरियातों को देखते हुए एक टोली ने विचार के बीच के रूप में इसको रोपने का काम किया था और मैं इतना निश्चीत कह सकता हूँ कि आज पीछे मूड कर देखते हैं तो 2015 से 2024 नौ साल के यात्रा विचार इनिसेटिव में परिवर्तित हुआ इनिसेटिव इंस्टिटिशन में परिवर्तित हुआ और आज धीरे धीरे हमारी सेप साइबर का ये बहुत बड़ा स्तंब बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है ये बहुत बड़ा एच्विमेंट आई-फोर्सी का है इसलिए मैं पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई और साधुवाद देना चाहता हूँ मित्र हम सभी जानते हैं साइबर सुरक्षा के बगेर देश का विकास इस समय में असंभव है टेक्नोलोजी एक दुरुष्टी से मानव जिवन के लिए आशिरवाद साबित होती है कई सारे नए इनिसिटिव जो हर व्यक्तिक को सक्षम बनाने के लिए चाहे आर्थिक रूप से हो सामाजिक रूप से हो या आत्मसन्मान की सुरक्षा की दुरुष्टी से हो टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा उप्योग हो रहा है विद्नेश के अंदर और एकोनोमी को बढ़ावा देने के लिए भी टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा उप्योग हो रहा है परन्तु इसके साथ साथ टेक्नोलोजी से कई सारे खत्रे भी आज सुरुजित होते हुए दिखाई पड़े हैं इसलिए मैं मानता हूँ कि साइबर सुरक्षा अब केवल डीजीटल दुनिया तक ही सिमित नहीं है साइबर सुरक्षा राष्ट्रिय सुरक्षा का एक अहम पहलू बन गाया है जिसके बगर हमारी राष्ट्र की सुरक्षा भी करना असंभव है इसलिए I4C जैसे प्लेटफॉर्म्स इसमें बहुत बड़ा योगदा है